हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो जैसे कि आपको पता है कि करंट अफेयर्स की अगर मैं बात करूं तो बहुत सारे इनिशिएटिव हमारी टीम के द्वारा लिए गए हैं, उनमें से ही एक इनिशिएटिव आज आप लोगों के सामने है। हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग करेंगे इस 2023 के 6 महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, कुछ एग्जाम्स में स्पेसिफिकली मेंशन्ड है, कुछ में नहीं है, मगर जो 6 महीने के करंट अफेयर्स हैं अब हम इस तरीके से आप लोगों के लिए लेके आएंगे, जिसमें पर्टिकुलर सेक्शंस को हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। आज पहला पार्ट आएगा जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे 6 महीने में जो भी इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मिले हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उन्हें हम डिस्कस करेंगे। ऐसे ही हम लोग जितनी समिट्स हुई हैं, इंडेक्स आए हैं, मिलिट्री जो एक्सरसाइजेज हुई हैं, स्पोर्ट्स के जो इवेंट हुए हैं, उन सबको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको बता दूं, ये जो एक सीरीज है, ये अब जैसे जम्मू कश्मीर की अगर मैं बात करूं, जो बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं, आप लोगों ने देखा है कि एग्जाम अब कहा जा रहा है कि जल्दी शुरू होंगे। अगर सीबीटी मोड में ये कंडक्ट करवाए गए तो आप लोगों ने देखा है कि करंट अफेयर्स कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और 6 महीने के करंट अफेयर्स ये मान के चलिए सफिशिएंट होंगे आपके लिए। तो जो जनवरी से जून के हम पहले करेंगे, बाकी वीकली क्लासेस हमारी चलती रहेगी। वीडियो शुरू करने से पहले साथ ही साथ आपको बता दूं, जो बच्चे हमारे साथ आ, हमारी ऐप पे जुड़े हैं, आप लोगों को वहां पे VLW का कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। कश्मीर यूनिवर्सिटी की एक पूरी सेक्शन में अगर बात करूं, 15 में से आप लोग मान के चलिए 8 से 10 क्वेश्चन सिर्फ अवार्ड्स के ही होंगे, तो आपके लिए ये वाला पर्टिकुलरली लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा JKAS का एग्जाम भी पोस्टपोन हो चुका है, आप लोग अगर इनके लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारी ऐप पे हमारे साथ जुड़ सकते हैं, और ये पीडीएफ और ये वीडियो आपको हमारी ऐप पे भी मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास को। हम लोगों ने एक सिंप्लीफाइड वे में आज इसको करने की कोशिश करी है। मंथली हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, तो जून से शुरुआत करेंगे। जो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे उनको अलग से हाईलाइट कर दूंगा, आप उनको अलग से एक नोटबुक अभी साथ में रखिए और उसको नोट करते चलिए, क्योंकि वो एग्जाम में आने के चांसेस आपके बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। तो देखो, सबसे पहली चीज अगर मैं यहाँ पे बात करूं, Grand Order of the Chain of the Yellow award. अब ये जो अवार्ड आप लोग देख रहे हैं, ये अवार्ड क्या है? ये अवार्ड रिसेंटली मिला है किसे? ये मिला है द्रौपदी मुर्मू को। और ये द्रौपदी मुर्मू को मिलने के साथ ही ये पहली इंडियन हो चुकी है जिन्हें इस अवार्ड के साथ सम्मानित किया गया। अब एक और यहाँ पे बच्चों को डाउट है कि सर एग्जाम में हमें कहीं सिलेबस में मेंशन होता है कैपिटल्स एंड करेंसी, ठीक है, तो उसके लिए बहुत सारे लोग कहते हैं कि सारी दुनिया की जितनी भी कंट्रीज है सबको याद कर लो। ये मैं मानता हूँ ये वेस्टेज ऑफ टाइम है, क्योंकि करंट अफेयर में जो टॉपिक चलता है वही से आपको जो है कैपिटल के ऊपर क्वेश्चंस या फिर करेंसीज के ऊपर क्वेश्चन जो है पूछा जाता है। अब यहां पे बात करूंगा इस पर्टिकुलर अवार्ड के बारे में। अब ये जो अवार्ड दिया है Grand Order of the Chain of the Yellow award, Yellow Star, ये द्रौपदी मुर्मू को मिला है। द्रौपदी मुर्मू आप सभी को पता है कि हमारी प्रेसिडेंट है। साथ ही साथ द्रौपदी मुर्मू की अगर मैं बात करूं, ये अवार्ड इंपॉर्टेंट क्यों होता है? जो भी कोई कंट्री, जैसे कि ये सुरीनाम ने दिया है, अब यहाँ पे ये इनका हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जिसको यहाँ दिया है। अब यहाँ पे आपको क्या याद रखना है, आपको यहाँ पे सुरीनाम की कैपिटल को याद रखना है, ठीक है, पहला पॉइंट। अब इसकी कैपिटल क्या है ये मैं आपको साथ साथ में बताते जाऊंगा, आप लोग नोट करते रहिएगा। परामरिबू यहाँ पे सूरीनाम की कैपिटल है, ठीक है। और सूरीनाम की अगर करेंसी की बात की जाए तो सूरीनाम की करेंसी को भी आप लोग यहाँ पे याद रखना, यहाँ पे चलता है सूरीनाम डॉलर, तो ये आप लोग याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। पहला क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट होंगे मैं अलग से आपको मार्क कर दूंगा। इसके अलावा माइकल बतीसी अवार्ड जो है वो मिला है, ये United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation यानी कि यूनेस्को के द्वारा अवार्ड दिया जाता है। तो ये अवार्ड किसे मिला है? ये अवार्ड मिला है जो इस समय डायरेक्टर हैं गल्फ ऑफ मन्नार के मरीन नेशनल पार्क के जगदीश एस बकान जी, इन्हें यहाँ पे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। अब यहाँ पे फिर से एक और जो चीज है जो स्टैटिक जीके के पार्ट साथ साथ में निकलते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। अब आपको पहली चीज याद रखनी है कि गल्फ ऑफ मन्नार है कहाँ पे, ये नेशनल पार्क है कहाँ पे, ठीक है। ये स्टैटिक जीके की फॉर्म में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जरूरी नहीं है कि आपको ये अवार्ड इसी तरीके से दिखने को मिलेगा। ये जो आप नाम यहाँ पे देख रहे हैं Gulf of Mannar Marine National Park, ये कहाँ पे है? ये है आपका तमिलनाडु में। और ये जो अवार्ड्स मिले हैं ये काफी प्रेस्टिजियस अवार्ड्स हैं और आप लोग देख सकते हैं जैसे यूनेस्को ने यहाँ पे दिया है, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट पे बात करते हैं क्रिस्टोफर ब्लैंड प्राइज मिला है 2023 का। ये अवार्ड किसे मिला है? ये अवार्ड जो है ये मिला है पैटरसन जोसेफ को, ठीक है, पैटरसन जोफन जोसेफ को मिला है और इनकी डेब्यू नॉवल के लिए मिला है जिसका नाम है the secret diaries of Charles Ignatius Sancho. अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, मैं आपको साथ साथ में ये भी बताते रहूंगा क्वेश्चंस क्यों, कौन से किस एग्जाम के लिए जरूरी है। अब ये जो अवार्ड है ये भी रिसेंटली मिला है जून के महीने में, ठीक है। तो जो आपका पेपर अभी होंगे जिसमें अगर आपके बात करूं आरआरबी के अगर मेंस की बात करूं या बाकी एग्जाम्स की बात करूं तो उनमें ये क्वेश्चन जो है ये पूछा जा सकता है, इसीलिए ये आपको याद रखना और इसीलिए हम लोग इसको बैकवर्ड याद कर रहे हैं, जून से शुरू किया हम लोगों ने। इसके अलावा National Accreditation Board of Educational Accreditation का अवार्ड भी जो है वो मिला है। ये किसे दिया गया है? ये मिला है Geological Survey of India Training Institute के द्वारा। किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है? आती है मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंडर आती है। अगर आपसे पूछा जाएगा यूनियन मिनिस्टर कौन है इस समय माइंस का, तो आपको उनका नाम भी याद रखना है, ठीक है, इनके नाम भी याद रखने हैं। कौन है इस समय? इस समय आपको नाम याद रखना है, यह है प्रहलाद जोशी जी। तो इनको यहाँ पे अवार्ड मिला है, तो ये आप लोगों को बस इतना याद रखना है। जो बहुत इंपॉर्टेंट है उनको मैं अलग से मार्क कर दूंगा, आप लोगों को उनको याद रखना ही रखना है। जिसमें एक आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना ही रखना है, ये आपको देखने को मिलेगा। इकबाल मसीह अवार्ड को जो है ये मिला है। देखो नेशनल इंटरनेशनल अवार्ड्स होते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट।
ज्यादा इंपॉर्टेंट कब हो जाते हैं? जब ये किसी इंडियन को मिलते हैं। ये मिला है ललिता नटराजन जी को, जिनको आप यहाँ देख सकते हैं। इनको इस बार ये अवार्ड दिया गया है यूएस डिपार्टमेंट ऑफ लेबर के द्वारा, क्योंकि इन्होंने बहुत ही बेहतरीन काम किया है चाइल्ड लेबर को एलिमिनेट करने के लिए। तो ये अवार्ड बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इसके अलावा all film festival special prize दिया गया था in the health for all category. ये एक डॉक्यूमेंट्री आई थी when climate change turns violent, इसको ये अवार्ड से मिला है हेल्थ फॉर ऑल कैटेगरी की। उसमें जो फोर्टी फोर्थ अभी annual health for all film festival हुआ था। अब यहाँ पे दूसरी बात आती है, ये किसने करवाया था? ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ही करवाया गया था। जिनेवा में जो इनका हेडक्वार्टर है वहां पे इस इवेंट को करवाया गया था। अब यहाँ पे बात करेंगे ये क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये अवार्ड जो मिला है, ये डॉक्यूमेंट्री जो मिली है, ये डायरेक्ट किसने करी है? ये करी थी डायरेक्ट वंदिता सहारिया ने, जो कि राजस्थान से है, और ये एकमात्र इंडियन थी जो विनर्स में थी। तो इसीलिए अब यहां से आप लोगों को आइडिया हो जाएगा कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है ज्यादा। एक तो पहली बात तो ये आ जाती है कि ये जो डॉक्यूमेंट्री है, नाम याद रखना है when climate change turns violent. दूसरी चीज क्या याद रखनी है कि इसके डायरेक्टर कौन थी? ये थी वंदिता सहारिया जी, जो कि इंडियन थी और एकमात्र इंडियन थी जो विनर्स में थी। इसीलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है और ये दोनों क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है अगर अवार्ड्स की बात करूं। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करूं, अभी रिसेंटली जून, जून के महीने में ही एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड प्राइज दिया गया था फॉर हिस्टोरिकल बायोग्राफी 2023। ये किसको मिला है? आप लोगों ने देखा होगा कि बुक्स एंड ऑथर्स भी आप लोगों ने आपके सिलेबस में लिखी होती हैं। अब ये जो बुक्स एंड ऑथर्स होती हैं आमतौर पे वही पूछी जाती हैं जो कि या तो रिसेंटली न्यूज में होती है, किसी को कोई अवार्ड मिलता है, या फिर वो पूछी जाती है जो बहुत पहले किसी ने लिखी थी, किसी फेमस पर्सनालिटी ने लिखी है, फिर रविंद्रनाथ टैगोर हो गए, महात्मा गांधी हो गए, उनमें से पूछी जाती है, या फिर किसी ने कोई नोबेल प्राइज जीता है पुराना, तो यहां से पूछी जाती है। अब बात करेंगे यहाँ पे इस क्वेश्चन के ऊपर। एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड प्राइज दिया गया है फॉर हिस्टोरिकल बायोग्राफी 2023। ये किसे मिला है? ये है इंडियन। सबसे पहली चीज रामचंद्र गुहा, इनकी बुक है rebels against the Raj, western fighters for Indian India's freedom, और इन्हें यहाँ पे अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे ये अवार्ड इंपॉर्टेंट है काफी ज्यादा बुक्स एंड ऑथर में। नेक्स्ट क्वेश्चन वापस से काफी इंपॉर्टेंट है। आमतौर पे हम लोगों ने ये जो छह महीने के करंट अफेयर्स लाए हैं, इसमें जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है उनको ही हम लोग फिलहाल डिस्कस करेंगे। गांधी पीस प्राइज दिया गया था 2021 का। अब यहाँ पे ये डेट को भी याद रखना, 2021 का ये प्राइस है, गांधी पीस प्राइज मिलता है। किसे मिला है ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं।
गीता प्रेस गोरखपुर को मिला है ये अवार्ड। गीता प्रेस गोरखपुर की जो आ, काम किया गया है, जो इन्होंने सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए काम किया गया है through non violent and other Gandhian methods, तो इस वजह से इस बुक को ये प्राइज दिया गया है। और गांधी पीस प्राइज जो है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, न्यूज में रहता है, तो याद रखना। गीता प्रेस है, कहाँ से है ये प्रेस ये भी याद रखना। हो सकता है आपको डायरेक्ट जगह ही पूछ ली जाए कि कहाँ से ये प्रेस बिलोंग करती है। और ये जो अवार्ड दिया गया है, ये इसकी जो आ, कमिटी बनाई गई थी, इसके हेड कौन थे? इसके हेड थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन वापस से काफी इंपॉर्टेंट है। अब यहां पे कंफ्यूजन मत करना, ये पीस प्राइज है, ये जो था ये गांधी पीस प्राइज है, तो वर्ड्स को ध्यान से पढ़ लेना। एग्जामिनर आजकल काफी चालाक हो चुके हैं, वो ऑप्शन में आपको इसी क्वेश्चन में गीता प्रेस भी डाल देगा। तो यहां पे बात करूं अगर मैं इस क्वेश्चन के ऊपर, पीस प्राइज जो दिया गया है, एक सेकंड रुकिएगा जी, तो जो पीस प्राइज दिया गया था जर्मन बुक ट्रेड फॉर 2023 का, ये किसको मिला है? ये ब्रिटिश अमेरिकन है, काफी फेमस इनकी बुक्स रहती हैं, सलमान रशीदी जो इनका नाम है, इनको इससे सम्मानित किया गया है, इसीलिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। दोनों चीजें याद रखना। सलमान रशीदी ने बहुत सारी जो बुक्स हैं, नॉवेल्स हैं जो इन्होंने लिखी हैं, और ये भी इंडियन है, बेसिकली ये भी इंडियन ही है जो कि अब अलग-अलग जगहों पे रहते हैं, बट इनका नाम याद रखना, इन्हें सम्मानित किया गया था peace prize for the German book trade जो 2023 का हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन वापस से काफी इंपॉर्टेंट है, फोर्टी फिफ्थ यूरोपियन एसे प्राइज मिला है, इंडियन है अरुंधति रॉय, इनका नाम भी आप लोगों ने कभी ना कभी सुना होगा। अब यहाँ पे जो इनकी नॉवल है या जो इनकी बुक है उसको याद रखना है, जो इनको एक लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया था, जो इन्होंने फ्रेंच ट्रांसलेशन करी थी अपने ऐसे की आजादी, उसके लिए इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। दोनों क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है, तो दोनों को ही याद रखना। ये इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक तो ये रिसेंट न्यूज है, साथ में ये जो अवार्ड्स है ये इंडियंस को मिले हैं, और कभी भी किसी भी इंटरनेशनल स्टेज पे किसी इंडियन को अवार्ड मिलता है तो वो इंपॉर्टेंट हो ही जाता है। और साथ ही साथ जो आपके सिलेबस में मेंशन है इंटरनेशनल अवार्ड्स, उसमें वही पूछा जाएगा जो आपके इंडियंस को मिले हैं बाहर किसी ना किसी कंट्रीज में। नेक्स्ट पे आते हैं, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा ओलंपिक ऑर्डर जो है उससे सम्मानित किया गया है, अवार्ड दिया गया है। ये किसे मिला है? ये मिला है डॉक्टर टेड्रोस को। ये कौन है? इनका नाम अभी तो इतना न्यूज में नहीं है, लेकिन जब कोविड आया था 2019 में तब ये बहुत ज्यादा चर्चाओं में रहते थे। ये डायरेक्टर जनरल हैं कहाँ के? ये हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के। इसके अलावा अगर बात की जाए यहाँ पे जो इन्होंने जितने भी ऑफ एफर्ट्स डाले थे, जो टोक्यो 2020 की गेम्स थी, ओलंपिक टोक्यो गेम्स, वो जो है बहुत सारे चैलेंज जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कोविड नाइन्टीन में काफी न्यूज में थे। अब आपसे एक और चीज पूछता हूँ, अब ये जो ये ट्वेंटी ट्वेंटी के जो टोक्यो गेम्स थे ये कब हुए थे? ये, ये पहली बार ऐसा हुआ था कि ओलंपिक गेम्स को पोस्टपोन किया गया था। दो हज़ार इक्कीस में इनको कंडक्ट करवाया गया था। एक डिटेल्ड लेक्चर वहां पे ऑलरेडी अवेलेबल है, आप उसको भी देख सकते हैं। फिलहाल अब वहां से क्वेश्चन नहीं आएगा। हाँ, लेकिन कुछ ओलंपिक स्टार ऐसे थे हमारे, जैसे कि नीरज चोपड़ा की अगर बात करूं, इन्होंने गोल्ड मेडल वहां जीता था, उसके बाद इन्होंने दोहा डायमंड लीग में जीता है और लुसैन लीग में भी इन्होंने वहां पे जीता है। तो इनके नाम याद रखना, ये आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, प्रोफेसर कोथपल्ली जयशंकर अवार्ड ये मिला है, एक रिनोन्ड पोइट है, लिटरेरी क्रिटिक है, इन्हें यहाँ पे ये साथ ही साथ ये साहित्य अकादमी अवार्ड विनर भी हैं। इनका नाम है आचार्य एन गोपी। इनको याद रखना, कई बार आजकल एग्जाम्स में क्या होता है, यहाँ पे डायरेक्ट आपको नाम दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि ये किस फील्ड से रिलेटेड है। आमतौर पे ये जो क्वेश्चन बनते हैं ये ज्यादातर ओबिचुअरीज पे बनते हैं। जब किसी फेमस पर्सनालिटी का अगर निधन हो जाता है तो वहां से पूछा जाता है कि ये कौन सी फील्ड से रिलेटेड थे। हाँ, ये आपको याद रखना है, जून महीने में मिला है तो पूछा जा सकता है, रिसेंट न्यूज है इसीलिए। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, नेशनल वाटर अवार्ड मिला है इन स्टेट लेवल। अब यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, ये जितने भी हम लोग काम करते हैं, वाटर अवार्ड्स हो गए या बाकी सब चीजें, ये एक ही पर्पस है कि इन चीजों को बचाया जा सके जो खत्म हो रही है बहुत तेजी से। अब वाइस प्रेसिडेंट जो है हमारे जगदीप धनखड़ जी, इन्होंने फोर्थ नेशनल वाटर अवार्ड जो है वो दिल्ली में दिए। अवार्ड जो थे अनाउंस किए गए थे जल शक्ति मिनिस्ट्री के द्वारा। होमवर्क नोट कर लीजिएगा, मुझे बताना जल शक्ति मिनिस्टर कौन है इस समय आज की डेट में हमारे। अब अगर मैं साथ साथ बात करूं कि स्टेट को यहाँ पे अवार्ड मिला था तो ये थी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश ने इमर्ज करा था as a top performing state in the best state category. तो यहाँ पे इसको याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आपको ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, ये क्वेश्चन भी, इसको भी आप लोग मार्क कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। रीजन मैंने आपको पहले ही बता दिया क्यों। Egypt Order of the Nile, अब Egypt Order of the Nile क्या है? Egypt Order of the Nile जो अवार्ड है ये किसको मिलता है? ये भी वहां का हाईएस्ट स्टेट ऑनर है। जो हाईएस्ट स्टेट ऑनर होते हैं ना किसी कंट्री के, ये बहुत ही अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। मिला किसको है? जो ऑफिशियल विजिट पे विजिट पे जब गए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उन्हें तब इस अवार्ड से सम्मानित करा गया था। ये आप लोग याद रखना। इसके अलावा अगर मैं प्रधानमंत्री की बात करूं तो उनके पास तेरह अलग अलग इंटरनेशनल अवार्ड्स हैं, लेकिन सबसे ज्यादा रिसेंटली अगर बात करूं, जब मैं आज ये लेक्चर बना रहा हूं, तो ये इनको मिला है। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो स्टेट विजिट पे भी गए हैं। कहाँ पे?
वो स्टेट विजिट पे गए हैं यूएसए में। अब स्टेट विजिट में इनकी ये पहली थी। अब आप लोग वापस से सोचेंगे कि सर पहली बार तो नरेंद्र मोदी अमेरिका नहीं गए। देखो बाकी विजिट और स्टेट विजिट में थोड़ा सा फर्क होता है। स्टेट विजिट आपको जब स्पेसिफिकली प्रेसिडेंट खुद इनवाइट करे तब वो मानी जाती है, इक्कीस तोपों की सलामी मिलती है, पूरा एक रंगारंग पूरा वो कार्यक्रम चलता है। तो वो सब चीजें आप लोगों ने भी न्यूज में देखी होंगी। तो अगर कई बार मान लीजिए आपसे क्वेश्चन में पूछा आएगा कि ये कौन सी स्टेट विजिट थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यूएसए में, तो याद रखना ये पहली स्टेट विजिट थी। इसी दौरान ही इजिप्ट में भी यहाँ पे विजिट करा गया था थोड़े टाइम पहले ही, तो यहाँ पे इन्हें हाईएस्ट स्टेट ऑनर के साथ सम्मानित करा गया था। और स्टेट विजिट में जो गिफ्ट्स मिलते हैं वो गिफ्ट्स क्या नरेंद्र मोदी जी के होते हैं? नहीं, वो कंट्री के होते हैं। आप लोगों ने भी देखा होगा, आप लोगों को भी वीडियो देखने को मिलेगी जिसमें एक आर्टिफिशियल डायमंड के फॉर्म में वो गिफ्ट करते हुए देखने को मिला। और ये गिफ्ट बहुत संभाल के रखने पड़ते हैं। रीजन बीइंग पाकिस्तान में आप लोगों ने देखा था इमरान खान का जितना भी पूरा ये पूरा इशू क्रिएट हुआ था वो सिर्फ स्टेट गिफ्ट्स के ऊपर ही बना था कि उन्होंने वो बेच दिए थे। तो ये सब चीजें याद रखना, ये आपसे पूछी जाती हैं, इनको दिमाग में होना जरूरी है। कल को हो सकता है कि कोई आप में से भी प्राइम मिनिस्टर बने तो आपको चीजें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं, डॉक्टरेट ऑफ ब्रिमिंघम में सिटी यूनिवर्सिटी के द्वारा इंग्लैंड में ये यहां से सम्मानित किया गया है। किसे ये किया गया है? शंकर महादेवन को। शंकर महादेवन को यहाँ पे डॉक्टरेट, ये एक ऑनरी ऑनररी डॉक्टरेट होती है जो मिलती है, तो ये मिली है बीसीयू में। किसके किसे मिली है? ये मिली है शंकर माधवन जी को। यहाँ पे आप इन्हें देख सकते हैं। इसके अलावा आईएमए यानी कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने काफी सारे अवार्ड दिए थे under the category of community service. ये यहाँ पे जो अवार्ड दिए गए थे ये किसे मिला था? ये मिला है डॉक्टर के वेणुगोपाल को, जो कि चीफ कंसल्टेंट है रेस्पिरेटरी मेडिसिन के जनरल हॉस्पिटल अलापुझा में, जो कि केरला में है। तो बस आपको यहाँ पे इनका नाम एक बार याद रखना, इतना इंपॉर्टेंट ये है नहीं, बट रिसेंटली न्यूज में हुआ है तो ये आपसे पूछा जा सकता है। जो बैंकिंग एग्जाम्स हो गए उनमें ये क्वेश्चंस बन जाते हैं, ये ये भी आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं, ग्रेट इमिग्रेंट लिस्ट अभी रिसेंटली अनाउंस करी गई थी। ग्रेट इमिग्रेंट लिस्ट जो है उसमें किसका नाम यहाँ पे आपको देखने को मिला? तो ये है अजय बांगा जी। अजय बांगा आप यहाँ पे देख सकते हैं। अजय बांगा कौन है? अजय बांगा प्रेसिडेंट बने हैं वर्ल्ड बैंक के। डेविड मेलपास के बाद इन्हें ये पोजीशन जो है वो ऑफर हुई है, इंडियन ओरिजिन है। क्वेश्चन में ग्रेट माइग्रेंट लिस्ट पूछी जाए या ना पूछी जाए, but Ajay Banga ji world bank के प्रेसिडेंट बने हैं, ये पूछा जा सकता है, तो इसको भी याद रखना। आ, ये न्यूयॉर्क में आ, जो आ, हर साल लिस्ट एक आउट होती है जिसमें ग्रेट इमिग्रेंट लिस्ट जो है वो आउट होती है और इन्हें यहाँ पे जितना भी इनके तरफ से एफर्ट रहा है अमेरिका में और जो कंट्रीब्यूशन रही है तो इनको इस लिस्ट में ऐड किया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार। देखो साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार की अगर बात करूं तो ये जो अवार्ड मिला है, ये नाम आप लोग याद रखना, ये मिला है प्रिया एएस को। ये राइटर हैं, इन्होंने लिखा, इन्हें यहाँ पे सम्मानित, इससे सम्मानित किया गया है। साथ ही साथ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है आपको याद रखना है कि किस लैंग्वेज में लिखती हैं, ये मलयालम लैंग्वेज में लिखती हैं। और जो इनकी नॉवेल थी पेरुमजहाइते कुंजीत कुलर, तो इन्हें यानी कि the children who never withered, तो यहाँ पे इन्हें इसके लिए मिला। तो देखो अब बाल पुरस्कार है, आप लोगों को याद रखना है बाल साहित्य पुरस्कार साहित्य अकादमी का नाम याद रखना है, इसके अलावा नॉवल का नाम याद रखना है। जब नाम मुश्किल होता है थोड़ा सा तो वो भी याद रखना मुश्किल होता है, चलो, और या साथ ही साथ में याद रखना है कि किस लैंग्वेज में लिखती थी। और जून महीने का लास्ट करंट अफेयर, इसके बाद हम लोग बाकी में चलेंगे। Global Indian icon of the year का अवार्ड मिला है एनुअल यूके इंडिया Awards में, तो ये किसे दिया गया है? देखो ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अभी तक हम लोगों ने जितने डिस्कस करे हैं उनमें से बाकी भी इंपॉर्टेंट है, बट ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट है? देखो global Indian icon of the year award पहले पूछा जा सकता है कि ये कहाँ पे मिलता है, तो ये यूके इंडियन Awards होते हैं। और किसको मिला है? ये मिला है जो हमारी पहली ओलंपिक मेडलिस्ट थी वुमेन में, मैरी कॉम जी, इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, पहला पॉइंट। दूसरा अगर मैं यहाँ पे बात करूं, शेखर कपूर को जो है उन्हें मिला है ये अवार्ड क्योंकि इन्हें नॉमिनेट किया गया था एलिजाबेथ the golden age जो उन्होंने बनाई थी, उन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के साथ सम्मानित किया गया है। लेकिन नाम याद रखना मैरी कॉम का, ये डायरेक्ट पूछा जा सकता है। मैरी कॉम जो है वो मणिपुर से बिलोंग करती हैं और मणिपुर जो है वो इस समय काफी डिस्टर्ब चल रहा है, बहुत सारे वहां पे इंसिडेंट ऐसे हो रहे हैं। करंट इवेंट्स की अगर मैं बात करूं, साथ ही साथ डिस्कस करते जाऊंगा। होमवर्क नोट करिएगा, मेरे को बताइएगा कि मणिपुर की कैपिटल क्या है और किस कम्युनिटी के बीच में इस समय जो है जो आपस में विवाद चल रहा है, उन दोनों के नाम मेरे को लिख के बताइए। एक तो मैं लिख के बता देता हूँ, एक है मेती कम्युनिटी और दूसरा मेरे को बताना किसके बीच में हो रहा है यहाँ पे। तो ये आप लोगों को चीजें याद रखनी है। ये थे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स जून महीने के अवार्ड्स की अगर मैं बात करूं। अब थोड़ी सी बात करेंगे मई महीने के लेके, जो इंपॉर्टेंट होंगे बहुत ज्यादा उसको मैं थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करूंगा, बाकी मैं आपके साथ सिर्फ यहाँ पे नाम लेके आगे चलेंगे ताकि आप लोगों को एक बस ध्यान में रहे। MBE by King Charles three, अब ये क्या है, देखो अवार्ड मिला है honorary MBE by King Charles three, ये अवार्ड मिलता है। ये किसको मिला है यहाँ पे? ये मिला है वापस से इंडियन है डॉक्टर एम एन नंद कुमार। इन ये काफी रिनोन्ड संस्कृत स्कॉलर है, इन्हें इस अवार्ड में मिला है। जो इनकी कंट्रीब्यूशन रही है इंडियन क्लासिकल आर्ट्स में, जो ब्रिटेन में रही है खासतौर पे, उस वजह से इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब यहाँ पे दो चीजें याद रखनी है। अब देखो ये पेपर में क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं। पेपर में पूछा जाएगा कि MBE by King Charles three award दिया गया है डॉक्टर एम एन नंद कुमार को, जो कि काफी रिनोन्ड स्कॉलर हैं। ये किस लैंग्वेज में लिखते हैं? लैंग्वेजेस आपको दे दी जाएंगी अलग अलग, संस्कृत, मलयालम, हिंदी, तेलुगु, इस तरीके से आपको दे दी जाएंगी। तो यहाँ पे याद रखिएगा तीन पॉइंट्स कि ये इनका नाम क्या है, अवार्ड किसे मिला है, संस्कृत में लिखते हैं और किस फील्ड से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, लिप्जिग बुक प्राइज मिला है। देखो ये काफी इंपॉर्टेंट प्राइजेस हैं, तो ये इंडियन को मिले या ना मिले, बट आपको याद रखना है कि ये किसे मिला है। लिप्जिग बुक प्राइज जो है ये मारिया स्टेपनोवा को मिला है, ये रशियन राइटर्स हैं, इन्हें यहाँ पे इस बुक जो है ये अवार्ड से सम्मानित करा गया है। इनकी जो नॉवल थी वो थी इन मेमोरी ऑफ मेमोरी, ठीक है, इसके लिए यहाँ पे इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित करा गया है। अब यहाँ पे अगर बात करूं किसके लिए मिला है, collapse of the Soviet Union जो उन्होंने लिखी थी, और इन्हें नॉमिनेट भी किया गया था बुकर प्राइज के लिए 2021 में, तो ये भी आप लोग याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, one of the most important question, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको आप लोग हो सके तो मोस्ट इंपॉर्टेंट भी मार्क कर देना। वर्ल्ड पीस फ्रीडम प्राइज ये मिलता है, आ, ये अवार्ड जो है यूनेस्को की तरफ से दिया गया था, आ, और इस प्राइज की अगर बात करूं तो तीन इम्प्रिजन्ड ईरानियन फीमेल जर्नलिस्ट जो हैं इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये तीनों को जेल में है और इन्हें इससे सम्मानित किया गया है। तीनों के नाम आपको पता होना चाहिए। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बन सकता है, क्वेश्चन में आपको चार नाम दे दिए जाएंगे और पूछा जाएगा कि बताओ इनमें से कौन सा ऐसा है जिसको इस अवार्ड से सम्मानित नहीं किया गया। तो तीनों के नाम आपको फिलहाल याद रखने हैं। पहला नाम याद रखना नीलोफर हमीदी, इलाहा मोहम्मदी और नरगिस मोहम्मदी, इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इन्होंने बहुत ज्यादा काम करा है, रिपोर्ट करा है जो ह्यूमन राइट अब्यूजेस होते हैं ईरान में, और इन्होंने यहाँ पे इस पे काम किया था, तो इसीलिए वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज जो है इन्हें सम्मानित किया गया है। अब आप लोग मेरे को यहाँ पे बताओगे, होमवर्क लिखते चलिए साथ साथ में, इंडेक्स का जब क्लास आएगी तो उसमें मैं आपको अलग से बताऊंगा इंडिया का क्या रैंक रहा था वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में, जो कि रिसेंटली अभी अनाउंस हुआ है, तो आप मेरे को ये बताइएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, शताब्दी पुरुष।
ठीक है, अब शताब्दी का मतलब होता है सेंचुरी, पुरुष का मतलब होता है मैन। तो मैन ऑफ द सेंचुरी का अवार्ड किसे मिला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये न्यू दिल्ली में दिया गया था, सोशलिस्ट लीडर थे, इनका नाम था पंडित रामकृष्ण जी। रामकृष्ण जी, इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित करा गया है, शताब्दी पुरुष यानी कि man of the century. Paper में डायरेक्ट आएगा कि रिसेंटली अवार्ड दिया गया है, ये एमएलए एमपी भी रह चुके हैं, तो इन्हें यहाँ पे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, इस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं, पेपर में भी आते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, पाल्मे डिओर। देखो ये कैनिस फिल्म फेस्टिवल होता है जिसने माइकल डॉगलस जो थे उन्हें ऑनररी ये अवार्ड दिया है। देखो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, हो सकता है आपका दिन खराब हो तो आपकी शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जाए, बट याद रखना ये अवार्ड दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग होता है, बहुत सारे बच्चे यहाँ पे गड़बड़ कर देते हैं। देखो ये जो अवार्ड है भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड, अब कुछ लोग यहाँ पे क्या करते हैं, वो कहते हैं कि हमें भारत रत्न अवार्ड मिला है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं ये जो भारत रत्न है ये कुछ नहीं है, ये डॉक्टर अंबेडकर जी को भारत रत्न मिला था तो उनके नाम के आगे ये लगाया जाता है। ये अवार्ड का नाम है भारत रत्न, जो कि डॉक्टर अंबेडकर जी थे, ये उनके लिए अगर मैं बात करूं भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड जो है ये दिया जाता है। ये किसे मिला इस बार, तो देखो मैं आपको बता दूं ये जो अवार्ड है ये आ, किस किस को मिला है, तो ये मिला है योगी आदित्यनाथ को, जो उन्होंने जितने भी एफर्ट डाले हैं फियर फ्री यूपी बनाने के लिए, उन्हें इस अवार्ड से सम्मानित करा गया है। दिया किसने, तो ये जो हमारे पहले प्रेसिडेंट थे रामनाथ कोविंद जी, इन्होंने इस, इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित करा गया है। तो यहाँ पे इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये भारत रत्न योगी जी को नहीं मिला है, भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड जो है वो योगी जी को मिला है, तो यहाँ पे इसको याद रखना। नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग। सागर श्रेष्ठ सम्मान 2023 के मिले हैं। ये किसको जो है ये अवार्ड जो दिए जाते हैं, ये जो अवार्ड है ये ministry of port shipping waterways. अब देखो यहाँ पे क्या है, एक होमवर्क अपने आप नोट करते चलता है, जितनी भी मिनिस्ट्रीज आएंगी मेरे को हर एक मिनिस्ट्री के इस समय यूनियन मिनिस्टर का नाम आप लोग बताएंगे, ठीक है। मैं तो बता दूंगा, बट मुझे मैं चाहता हूं कि आप लोग मुझे बताएं कि इस समय कौन है यूनियन मिनिस्टर हमारा शिपिंग पोर्ट्स और इसी के साथ साथ वाटरवेज ऑनर के हमें बताना है कौन है। तो चलो फिलहाल ये मैं बता देता हूँ, बाकी आप लोग मेरे को बता देना। इनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल जी, जिसको आप लोग यहाँ पे देख भी रहे हैं। अब ये जो अवार्ड है, ये अवार्ड किसे मिला है? ये मिला है कोचिन पोर्ट अथॉरिटी सीपीए को इस अवार्ड से सम्मानित करा गया है विद द सागर श्रेष्ठ सम्मान। तो यहाँ पे इसे याद रखना। इसके अलावा Govind Swarup life time achievement award मिलता है। अब पेपर में कई बार पूछा जा सकता है डायरेक्ट कि ये किस चीज में मिलता है। तो देखो यहाँ पे एक रिनाउंड एस्ट्रोनॉमर थे प्रोफेसर जयंत एन नर्लिकर, तो इन्हें यहाँ पे अवार्ड दिया गया है Govind Swarup life time achievement award, जो कि एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के द्वारा दिया जाता है। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पे आते हैं, बेस्ट लॉन्ग डॉक्यूमेंट्री अवार्ड मिला है South Asian Film Festival of Montreal 2023। देखो ये जो अवार्ड से ही आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि ये किसी इंडियन मूवी को मिला है, और ये खास तौर पे जब इस तरीके से साउथ एशियन फेस्टिवल हो गए या जो फेस्टिवल्स ये फिल्म फेस्टिवल इंडिया के बाहर होते हैं, उनमें अगर कोई इंडियन मूवी अवार्ड जीतती है तो काफी वो न्यूज में रहता है। दो चीजें याद रखनी है, पहला उस डॉक्यूमेंट्री का नाम जो था गौरी, और उसके बाद इसको डायरेक्ट डायरेक्ट किसने करा था वो थी आ, कविता लंकेश जी। इन्हें मिला है बेस्ट लॉन्ग डॉक्यूमेंट्री का award South Asian Film Festival Montreal में, जो 2023 में भी रिसेंटली अवार्ड दिए गए हैं। ठीक है, अब ये मूवी किस पे है, ये अवार्ड, ये मूवी है गौरी लंकेश, जो एक काफी वेल नोन जर्नलिस्ट थी जिन्हें गोली मार दी गई थी 2017 में, उनके ऊपर ये पूरा बनाया गया था और जो करंट पॉलिटिकल क्राइसिस है इंडिया में उस पर ये मूवी बनाई गई थी। तो यहाँ पे याद रखना ये अवार्ड जो मिला है ये मिला है गौरी मूवी को, डायरेक्ट किया गया है कविता लंकेश के द्वारा। और याद रखने में आसानी हो जाएगी कि इनका पूरा किसके ऊपर है, गौरी लंकेश जी जो जर्नलिस्ट थी उनके नाम पे बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं वापस से। देखो जितने भी हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो है वो सब बहुत इंपॉर्टेंट है, खासतौर पर अगर वो किसी इंडियन को मिले तो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जैसे मैंने बताया इजिप्ट में मिला है, प्रेसिडेंट जो हमारी हैं उन्हें अब मैंने बताया किस तरीके से सूरीनाम में मिला है। वैसे ही फ्रांस की तरफ से जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिला है जिसका नाम है कैवलियर डी लेलेगॉन डी ऑनियर, तो ये मिला है टाटा ग्रुप के जो चेयरमैन हैं इस समय एन चंद्रशेखरन जी, इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये हम लोगों ने वीकली करंट अफेयर्स में भी कवर किए होते हैं, बट मैं अब आपको एक कंपाइल्ड बता रहा हूं, तो आप लोग, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों को इन क्वेश्चंस के आंसर पहले से पता होंगे, क्योंकि जो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं मैं ये चाहता हूं और ये उम्मीद रखता हूं कि आपको ये याद होंगे। नेक्स्ट पे आते हैं, Grand Companion of the Order of Logohu. अब देखो यहाँ पे वापस से बात करते हैं, ये जो हाईएस्ट ऑनर है ये है पपुआ न्यू गिनी का और फिजी का साथ ही साथ। अब ये जो है ये अवार्ड किसे मिला है, तो ये अवार्ड मिला है किसे, प्रधानमंत्री जो हमारे हैं नरेंद्र मोदी जी। अब क्वेश्चन वापस से क्या है, पहला क्वेश्चन तो ये है पपुआ न्यू गिनिया के अगर मैं बात करूं गिनिया की, तो इसकी कैपिटल क्या है। ठीक है, पहला क्वेश्चन तो यहाँ पे यही आता है कि इसकी कैपिटल कौन सी है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है, और जिनकी कैपिटल थोड़ी सी आ, मुश्किल है वो तो आपको याद रखनी ही रखनी है। इनकी मैं कैपिटल का नाम आपको बता देता हूं, इनकी कैपिटल का नाम है पोर्ट मॉरिस पे। और यही देख लेना, आपके पेपर में अगर क्वेश्चन आएगा तो आपको यहीं से देखने को मिलेगा, ठीक है। और अगर मैं बात करूं फिजी की कैपिटल क्या है, फिजी की कैपिटल कोई बच्चा कमेंट बॉक्स में अगर लिख दे, फिजी की कैपिटल है यहाँ पे सुवा। और आप होमवर्क नोट करना, मुझे फिजी और पपुआ न्यू गिनिया की दोनों की करेंसी आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे, गूगल की हेल्प आप लोग ले सकते हैं। तो यहाँ पे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है किसे, ये किया गया है प्रधानमंत्री जी को, और ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं 2023 का international Booker prize, one of the most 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 important question, ठीक है, क्योंकि इंटरनेशनल बुकर प्राइज ये सब चीजें आपको याद रखनी है, ये पूछी जाती हैं। ये किसे मिला है, ये जो अवार्ड मिला है वो भी याद रखना है, और किस नॉवल के लिए मिला है वो भी याद रखना है। तो ये अवार्ड जो मिला है ये मिला है जॉर्जी गोस्पिंडोव को। ये इनकी नॉवल जो थी टाइम शेल्टर, जो ट्रांसलेट करी गई थी एंजेला रॉडल के द्वारा, इसे इस अवार्ड से सम्मानित करा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये प्राइज, और ये पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी बुल्गेरियन नॉवल को मिला है, तो इसीलिए ये और इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं द डैग हैमरशोल्ड मेडल, वापस से हाईएस्ट ऑनर अवार्ड है यूएन पीस कीपर का, ये किसे मिला है? और ये इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं जो यूनाइटेड नेशन में जो एम्बेसडर है इस समय, रुचिरा कंबोज, इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो ये अवार्ड भी याद रखिएगा, डैग हैमर हैमर के जॉल्ड अवार्ड जो है ये दिया गया है। इसके अलावा स्कॉच सिल्वर अवार्ड दिए गए हैं 2023 में, ये मिला है department of animal husbandry and fisheries को, जो कि चंडीगढ़ में है, इसे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। जो इन्होंने काम करा है medical record of live live stocks being treated by the department, और ये पहली बार अपने आप में कोई एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसपे कोई काम कर रहा है, तो इसीलिए जो स्कॉच अवार्ड आप देख सकते हैं ये मिला है Chandigarh animal husbandry and fisheries department को। अब बात करेंगे थोड़ी सी अप्रैल के ऊपर। दो महीने के इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अब जो इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा होंगे, देखो जैसे जैसे तीन चार महीने बीत जाते हैं तो जो बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे बुकर प्राइज हो गया हम लोगों का, वैसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं जो पूछे जाते हैं। अब वैसे ही क्वेश्चंस की हम बात करेंगे। Order of the white eagle, अब यहाँ पे देखो ये क्या है, ये हाईएस्ट डेकोरेशन है पोलैंड की जो कि मिलती है। मिली किसे है, इनको आप लोग पहचानते होंगे, जिन्हें आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। इन्हें आप लोग पहचानते होंगे, इनका नाम है जेलेंस्की। जेलेंस्की कौन है? यह है यूक्रेन के प्रेसिडेंट। यूक्रेन और रशिया की वॉर के बाद इन्हें इस सम्मान से सम्मानित किया गया था। जैसे देखो वापस से बात करूं पोलैंड की, पोलैंड न्यूज में है, कैपिटल याद रख लेना वॉर्सा।
ठीक है, ये ही चीजें जो है आपको याद रखनी है। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, न्यूज में भी काफी रहा था कि इन्हें किस क्यों सम्मानित कर दिया गया वापस से, तो रशिया ने काफी सारी चीजें यहाँ पे हुई थी, तो इन्हें याद रखिएगा। Young urologist of the year award मिला है। देखो यंग यूरोलॉजिस्ट का अवार्ड है, मिला किसे है? इंडियन अमेरिकन है, तो याद रखना जरूरी है, और विमेन है तो और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये मिला है डॉक्टर नित्या अब्राहम को, इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, इंटरनेशनल प्राइज इन स्टैटिस्टिक्स दिया जाता है। 2023 का इंटरनेशनल प्राइज जो है स्टैटिस्टिक्स में दिया गया है। किसे मिला है ये? ये मिला है कलायमपुड़ी राधाकृष्ण राव को। अब इंपॉर्टेंट क्यों है आप लोग समझ चुके होंगे कि इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे इसको रखा है। आ, ये इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि ये इंडियन है पहली चीज, और इन्हें ये इंटरनेशनल लेवल पे जब कोई इस तरीके का सम्मान मिलता है तो ये एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो ये जो है अवार्ड भी इन्हें मिलना है, ठीक है, जुलाई में इन्हें मिलेगा, तो ये इसीलिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। अनाउंसमेंट पहले हो चुकी है बट अवार्ड अभी जुलाई में मिलेगा, तो इसीलिए ये करंट अफेयर्स में ही आपका काउंट होगा। Best production process development award दिया गया था, आ, ये किसे मिला है? ये वर्ल्ड वैक्सीन कांग्रेस 2023 जो अभी रिसेंटली हुई थी, ये अवार्ड दिया गया था भारत बायोटेक को। भारत बायोटेक ने कौन सा बनाया था? देखो दो थे जो काफी न्यूज में थे, एक कोवी कोवैक्सीन, एक कोविशील्ड। ठीक है, कोविशील्ड बनाया गया था किसके द्वारा बताइए जरा, पहले आप लोग एक बार सोचिए, देखते हैं कितने बच्चे इसको सही दिमाग में सोच सकते हैं। देखो कोविशील्ड जो बनाया गया था वो बनाया गया था सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा ऑफ इंडिया, और दूसरा क्या था? कोवैक्सिन। कोवैक्सिन किसके द्वारा डेवलप करा गया था? वो करा गया था भारत बायोटेक के द्वारा। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, ये था बेस्ट प्रोडक्शन और प्रोसेस डेवलपमेंट की अगर बात करूं तो ये जो अवार्ड दिया गया है ये मिला है भारत बायोटेक को। भारत बायोटेक से आपको ये भी याद रखना है कोवैक्सीन इन्होंने बनाया था। देखो कोविड के रिलेटेड क्वेश्चन कभी पुराने नहीं होंगे, फिर 2019 में आया हो या जब मर्जी आया हो, ये आपको याद रखने ही रखने हैं, ये आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, मार्था उद्योग रत्न जो है ये अवार्ड दिया गया है। अभी रिसेंटली एक मार्था एंटरप्रेन्योर्स कॉन्फ्रेंस हुई थी उस समय, इतना इंपॉर्टेंट अब नहीं है, पहले था, बट नाम याद रख लेना, मराठा, सॉरी मार्था नहीं है, ये मराठा है। मराठा उद्योग रत्न जो है ये मिला है नीलेश भागवान सांबरे को, जो कि Jijau educational and social foundation के जो है फाउंडर है। इसके अलावा business leader of the decade award, देखो ये क्वेश्चंस भी काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, यानी कि डेकेड का मतलब हो गया दशक। जैसे हम लोगों ने देखा आ, महापुरुष वाला जो जो पुरुष थे, शताब्दी पुरुष थे, सेंचुरी की बात की जाए, वैसे ये डेकेड की बात की जा रही है, बिजनेस लीडर अवार्ड मिला है। किन्हें मिला है ये अवार्ड? ये ये वाकई काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। ये मिला है कुमार मंगलम बिरला जी को, जो कि चेयरमैन है इस समय आदित्य बिरला ग्रुप के। इन्हें business leader of the decade का अवार्ड से सम्मानित किया गया है, क्योंकि पिछले दस साल में जो इनकी कंट्रीब्यूशन थी उसको ये ध्यान में रखते हुए ये अवार्ड दिया गया है। किसके द्वारा दिया गया था? ये दिया गया था ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन के द्वारा। प्रवासी भारतीय सम्मान, प्रवासी भारतीय सम्मान की अगर मैं बात करूं तो ये अवार्ड मिलता है उन इंडियंस को जो कि बाहर किसी और कंट्री में बैठ के बहुत अच्छा देश का नाम रोशन कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। प्रवासी भारत भारतीय सम्मान जो है कि एक प्रवासी भारतीय दिवस हम लोग कब मनवाते हैं, यानी कि एनआरआई डे की बात करूं, एनआरआई डे हम मनाते हैं जिस दिन हमारे TRIPLE S का फाउंडेशन डे होता है, जिस दिन मेरा खुद का बर्थडे होता है, तो ये हम लोग मनाते हैं नाइन्थ ऑफ जनवरी के दिन। I hope आपको ये भूलेगा नहीं कभी, क्योंकि मुझे ये दिन नहीं भूलता। और दो बार मेरे, जब मैं एग्जाम देता था, दो बार ये एग्जैक्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है। तो देखो उसी दिन या उसमें उन्हीं को सम्मानित करने के लिए ये अवार्ड शुरू किया गया था। तो ये मिला है राज सुब्रमण्यम को, जो कि सीईओ फेडेक्स के, एक काफी वेल नोन ट्रांसपोर्टेशन कंपनी है ये, तो यहाँ पे इन्हें याद रखिएगा। इसके अलावा मैलकॉम अदिसिया अवार्ड जो है वो दिया गया है किसे? उत्साह पटनायक जी को, जो कि इकोनॉमिस्ट है, नेशनल इंटरनेशनल अक्लेम काफी ज्यादा, ये बहुत फेमस है ये भी, तो इनको ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इंटरनेशनल अवार्ड है, इंडियन को मिला है, तो यही क्वेश्चन आपको जो है पेपर में भी देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, द ग्रैंड क्रॉस अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये देखो, ये जो है ग्रैंड क्रॉस अवार्ड, ये हाईएस्ट अगर मैं बात करूं ऑर्डर है, ऑर्डर ऑफ मेरिट है, कहाँ का? जर्मनी का। तो ये किसे दिया गया है? ये दिया गया है जो जर्मनी की ही फॉर्मर क्या रह चुकी हैं, चांसलर। जैसे हमारे यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर होते हैं, वहां पे चांसलर होते हैं। तो किसे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है एंजेला मार्कल को इस अवार्ड से सम्मानित। ठीक है, जर्मनी की अगर कैपिटल की बात करूं कि कैपिटल क्या है या करेंसी क्या है, तो करेंसी अगर जर्मनी की बात करूं तो वो है यूरो। और कैपिटल की अगर मैं बात करूं, अगर कैपिटल पूछा जाए जर्मनी की क्या है, तो कोई बच्चा इसका आंसर लिख सकता है, तो वो है बर्लिन। ठीक है, तो यहां भी याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, संतोकबा ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड दिया गया है। ये अवार्ड सेरेमनी जो हुई थी, ये अवार्ड क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये भी इंडियन को मिला है। इंडियन कौन है? वो है सोनम वांगचुक, इनको आप यहाँ पे देख सकते हैं।
सोनम वांगचुक को इस अवार्ड से सम्मानित करा गया था। आ, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। सोनम वांगचुक बहुत ही ज्यादा काम करते हैं, फाउंडर हैं, डायरेक्टर हैं student educational and cultural movement जो लद्दाख की शुरू हुई है, और इन्होंने भी आपने देखा भी था, ये काफी प्रोटेस्ट पे भी बैठे थे फिफ्थ शेड्यूल को लेके, तो इनको आप लोग याद रखना, सोनम वांगचुक को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया था तेलुगु एसोसिएशन ऑफ लंदन के द्वारा। अब ये देखो ये क्या है, ये क्वेश्चंस इतने इंपॉर्टेंट नहीं है बट आप लोगों को याद रखने हैं। डॉक्टर रघु राम पिल्ला पिल्लारी सेती जो थे, ये काफी रिनोन सर्जन है जो इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये बेसिकली उन लोगों को मिलता है जो कि तेलुगु लोग हैं और जो कि लंदन में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो इनको यहाँ पे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट पे आते हैं ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया। अब यहाँ पे ऑर्डर जब आप लोग देख रहे हैं तो यहाँ से आप लोगों को समझ आ चुका होगा ये आ, आ, जो है ये अवार्ड जो है ये मिला है किसे, ये मिला है रतन टाटा को। रतन टाटा अपने आप में ही काफी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है इंडिया के। अगर बात की जाए दो परसेंट जीडीपी जो है, आ, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, तो वो सिर्फ टाटा ग्रुप जो है वो इंडिया का यहाँ पे ये देता है। साथ ही साथ रतन टाटा की अगर बात करूँ तो इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और यहाँ पे जो काफी सारे इनकी जो कंट्रीब्यूशन रही है ऑस्ट्रेलिया इंडिया बायलैटरल रिलेशनशिप को लेके, उसके लिए इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और यही क्वेश्चन इसीलिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो यहाँ पे याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, 2023 का गोल्डमैन गोल्डमैन इन्वायरमेंटल प्राइज मिला है। देखो ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट में मार्क कर लीजिएगा, जो आपसे बाद में भी पूछे जा सकते हो, हो सकते हैं छह महीने बाद भी आपको ये करंट अफेयर जो है पेपर में देखने को मिले। आ, ये मुंद्रुकू वुमेन है एक ब्राजीलियन अमेज़न से, इनका नाम क्या है, इनका नाम है अलेसेंड्रा कोरैप। इन्हें यहाँ पे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो जिन बच्चों के एग्जाम्स के सिलेबस में इन्वायरमेंट इकोलॉजी है तो आपको ये याद रखना है, ये जो अवार्ड्स मिलते हैं, इन्वायरमेंटल प्राइज हो गया, ये सब चीजें आपको पेपर में पूछी जा सकती है। नेक्स्ट पे अगर हम बात करें, Latin women of the year का अवार्ड दिया गया है। Latin women of the year का अवार्ड मिला है शकीरा को, याद रख लेना, अगर पूछा जाएगा तो आपको पता होना चाहिए। आ, तो जो इनको टाइटल मिला है वो है क्वीन ऑफ लैटिन म्यूजिक, ये भी टाइटल भी याद रख लेना, ये भी अगर पूछा गया तो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि हम छह महीने के कवर कर रहे हैं तो जितने भी इंपॉर्टेंट थे उनको डिस्कस करेंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट उनको थोड़ा सा ज्यादा स्ट्रेस रख के हम लोग करेंगे। ग्लोबल गोल्ड अवार्ड दिया गया था साथ ही साथ, ये मिला किसे है, ये मिला है power grid corporation of India को, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अवार्ड जो मिला था ग्लोबल गोल्ड अवार्ड, ये भी हम लोगों ने कवर करा था, तो ये याद रखना। इमिग्रेंट अचीवमेंट अवार्ड ये मिला है नीली बेना बेंदापुरी को, जो कि करंट प्रेसिडेंट है पेन स्टेट यूनिवर्सिटी की। और इमिग्रेंट अचीवमेंट अवार्ड, देखो इमिग्रेंट अचीवमेंट अवार्ड अलग है और जो अजय बांगा को मिला था वो अलग है, ठीक है, तो दोनों अलग हैं, तो कंफ्यूजन यहाँ पे मत करना। इसी के साथ दो मिनट रुकिएगा। अब थोड़ा सा हम लोगों का भी लेक्चर और पेंडिंग है, क्योंकि पूरे छह महीने के हम लोग एक ही में करेंगे। एक सेकेंड रुकिएगा।
एक सेकेंड, अगर लेक्चर थोड़ा और बड़ा होगा तो मैं इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगा। मार्च की बात करेंगे थोड़ी सी हम। यहाँ पे कितने मिनट का लेक्चर हो चुका है? हाँ, लेक्चर थोड़ा सा बड़ा हो गया है तो हम इसको दो पार्ट में करेंगे। अभी तक हम लोगों ने जो जनवरी से जून के शुरुआत करी है, जून से लेके अभी तक हम लोगों ने अप्रैल को ख़त्म कर दिया है। अब अगले लेक्चर में मैं आप लोगों के लिए मार्च से लेके जो है जनवरी तक इसको ख़त्म करवा दूंगा। तो आप लोगों के लिए एक ही लेक्चर में कोशिश ये थी कि कवर करवाने की, बट ज़्यादा हो जाएगा तो कुछ बच्चे यहाँ तक भी नहीं पहुँच पाएंगे। तो ये हम लोग करेंगे अगली क्लास में कवर। आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ, और कल ही इसको आपको मैं लेक्चर को प्रोवाइड कर दूंगा। Okay guys, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। जो कश्मीर यूनिवर्सिटी जम्मू के कश्मीर के बच्चे हैं, आप लोग अगर चाहते हैं किसी भी कोर्स के लिए पढ़ना तो आप लोग हमारी ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं। Okay guys, see you soon, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं कल नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत, have a nice day, take care.